आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर स्वागत है। आज ये वीडियो अपडेट मैं लेकर आया हूँ BBMKU University के सेमेस्टर वन के सभी स्टूडेंट के लिए। तो सभी स्टूडेंट का 27 तारीख को 27 तारीख को एग्ज़ाम है IVS paper 1 का। तो आज के इस वीडियो में मैं IVS paper 1 के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कस करूंगा और उसके आंसर भी बताऊंगा। तो जो भी चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो IVS paper में personality development का जो पेपर है, personalitydevelopment के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे उसके बारे में एक-एक बात होगी। और आज और कल आपको कई सारे वीडियो personalitydevelopment को मिलेंगे, अलग-अलग टॉपिक को समझाया जाएगा। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि पढ़ने के लिए कोई कंटेंट अभी उपलब्ध नहीं है आप लोगों के पास, क्योंकि गेस पेपर भी नहीं निकला है। तो IVS paper personalitydevelopment का डिस्कस किया जा रहा है, सभी को लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को जानना होगा कि what is personality development, personality development है क्या। तो personalitydevelopment को हिंदी में व्यक्तिगत विकास, व्यक्तिगत विकास कहा जाता है personalitydevelopment को। तो आप सभी ये जान लीजिए, क्वेश्चन आपका चाहे इंग्लिश में आए चाहे हिंदी में आए, आप सभी को आंसर हिंदी में ही लिखना है। इंग्लिश में कोई नहीं लिखेंगे, इंग्लिश में वही स्टूडेंट लिखेंगे जिन्होंने रोमन सेलेक्ट किया है। देवनागरी जिन्होंने सेलेक्ट किया है वो हिंदी में ही इसका उत्तर देंगे। क्वेश्चन हो सकता है इंग्लिश में आए, हिंदी में उत्तर दीजिएगा। तो व्यक्तित्व विकास personalitydevelopment क्या है? तो हर मनुष्य का अपना अपना व्यक्तित्व है, वही मनुष्य की पहचान होती है। कोटि कोटि यानी करोड़ों करोड़ों मनुष्यों की भीड़ में वह अपने निराले व्यक्तित्व के कारण पहचान लिए जाएंगे। यही उसकी विशेषता है, यही उसका व्यक्तित्व है। प्रकृति का यह नियम है कि एक मनुष्य की आकृति दूसरे से भिन्न है। आकृति का यह जन्मजात भेद आकृति तक ही सीमित नहीं है और उसके स्वभाव, संस्कार और उसकी प्रवृत्तियों में भी वही असमानता रहती है। इस असमानता में ही सृष्टि का सौंदर्य है। प्रकृति हर पल अपने को नए रूप में सजाती है। हम इस प्रतिफल में होने वाले परिवर्तन को उसी तरह से नहीं देख सकते जिस तरह हम एक गुलाब के फूल और दूसरे में कोई अंतर नहीं पहचान सकते। परिचित वस्तुओं में ही हम इस भेद की पहचान आसानी से कर सकते हैं। परिचित वस्तुओं में ही हम इस भेद की पहचान कर सकते हैं। यह हमारी दृष्टि का दोष है कि हमारी आंखें सूक्ष्म भेद को और प्रकृति के सूक्ष्म परिवर्तनों को नहीं परख पाती। तो ये सारी बातें तो दी गई हैं, लेकिन आप सभी ये जान लीजिए कि व्यक्तित्व का विकास क्या है। तो संसार में पृथ्वी पर रहने वाले सभी मनुष्यों का व्यक्तित्व अलग-अलग होता है और इस व्यक्तित्व का विकास हम सभी अपनी इच्छा के द्वारा, अपनी ज्ञान के द्वारा, अपनी समझबूझ के द्वारा करते हैं। क्योंकि मान लीजिए आपका या मेरा दोनों का जो व्यक्तित्व होगा हो सकता है समान नहीं हो, जिस तरह से इंसान के शरीर की बनावट अलग-अलग होती है, ठीक उसी प्रकार हर एक व्यक्ति का जो विकास है, व्यक्तित्व होता है, वह अलग-अलग होता है। उनके अंदर अलग-अलग गुण पाए जाते हैं। ठीक है, कोई अच्छा मान लीजिए गाना गा सकता है, कोई अच्छा पढ़ा सकते हैं, कोई अच्छा मान लीजिए किसी को समझा सकते हैं, कोई अच्छा क्रिकेट खेल सकते हैं। ये व्यक्तित्व है। बोलने का तरीका, ठीक है, लिखने का तरीका, चलने का तरीका, लोगों से किस तरह से आप संबंध बनाते हैं, लोगों से बात व्यवहार करने का तरीका, ये हमारा व्यक्तित्व ही तो है। तो इसी को पर्सनैलिटी कहते हैं। ठीक है, तो ये personalitydevelopment में अगर पूछा जाएगा क्या है तो इसमें आप लोग लिखिएगा। ठीक है, और अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं यहाँ से स्क्रीनशॉट आप सभी ले सकते हैं और उसके बाद कॉपी में थोड़ा सा नोट्स तो के तौर पे लिख लेंगे कुछ और उसके बाद याद करेंगे। अब दूसरे टॉपिक में चलते हैं। ठीक है, देखिए तो व्यक्तित्व विकास में पर्सनालिटी के डेवलपमेंट में क्या-क्या एलिमेंट जरूरी हैं, क्या-क्या कारक हैं। तो व्यक्तित्व विकास में वंशानुक्रमण, हेरेडिटी तथा परिवेश दोनों प्रधान तत्व हैं। वंशानुक्रमण व्यक्ति को जन्मजात शक्तियां प्रदान करता है, परिवेश उसे इन शक्तियों को सिद्धि के लिए सुविधाएं प्रदान करता है। बालक के व्यक्तित्व पर सामाजिक परिवेश का प्रबल प्रभाव पड़ता है। ज्यों-ज्यों बालक विकसित होता जाता है वह समाज या समुदाय की शैली को आत्मसात कर लेता है या अपना लेता है और बड़ा होकर वह उसी अनुसार व्यवहार करता है। देखिए, मान लीजिए किसी के व्यक्तित्व का दो तरीके से विकास होता है या दो तरीके के तत्व उसे प्रभावित करते हैं। पहला तत्व है वंशानुक्रमण। मान लीजिए हमारे माता पिता, हमारे माता पिता हमारे जो पूर्वज थे, दादा दादी, माता पिता, नाना नानी, ये सब कौन है? ये सब हमारे पूर्वज हैं और इनके द्वारा जो गुण हमारे अंदर आता है, पहला तो ये तरीका हो गया, इंसान के अंदर जो व्यक्तित्व है उसके अपने माता पिता, अपने परिवार वालों के सदस्यों के द्वारा आती है। और दूसरा होता है हमारा परिवेश, हम जिस परिवेश में रहते हैं, जिस माहौल में रहते हैं, हमारा व्यक्तित्व उसी अनुसार बदल जाता है। यानी कि जहाँ हम लोग रहते हैं उसका परिवेश जिस तरह से होगा, हमारा रहन सहन, हमारा तरीका, हमारे सोचने की शक्ति वही उसी के अनुसार ढल जाएगी। तो याद रखिएगा कि व्यक्तित्व के विकास में दो प्रधान तत्व होते हैं, पहला वंशानुक्रम, वंशानुक्रमण और दूसरा परिवेश यानी कि वातावरण। ठीक है, ये दो टॉपिक डिस्कस हुआ। वीडियो लंबा होगा लेकिन लास्ट तक जरूर देखिएगा आप लोग। ठीक है, देखिए, अगला टॉपिक है मनोवृत्ति परिवर्तन के कारक, factor of attitude change. Attitude मतलब हम लोग साधारण भाषा में कहते हैं घमंड को, लेकिन इसका हिंदी अर्थ हुआ मनोवृत्ति, इसे एटीट्यूड कहा जाता है। तो इसको बदलने का, परिवर्तन करने का क्या-क्या कारक होता है। पहला है व्यक्तित्व में परिवर्तन, चेंज इन पर्सनालिटी। तो व्यक्तित्व मनोवृत्तियों को गहराई से प्रभावित करता है। एक बार व्यक्तित्व का विकास हो जाने के बाद मनोवृत्तियां भी उसी के अनुसार विकसित होती हैं। जैसे अंतर्मु-, अंतर्मुखी व्यक्ति सामाजिक समारोह और प्रति सामान्य एक नकारात्मक मनोवृत्ति विकसित कर लेता है। यदि ऐसे व्यक्ति के व्यक्तित्व में परिवर्तन आ जाए तो सामाजिक समारोह के प्रति उसकी मनोवृत्ति परिवर्तित है। देखिए, अब इसका अर्थ क्या हो गया, मान लीजिए कोई व्यक्ति सामाजिक समारोह का मतलब क्या, समाज के सामने जाना पसंद नहीं करता है, समाज में कोई कार्यक्रम हो रहा है उसमें शामिल नहीं होना चाहता है, शर्मिंदा महसूस करता है और लोगों के साथ जुड़ना नहीं चाहता है। तो ऐसे व्यक्ति जिनका ऐसा व्यक्तित्व होता है तो उनके मनोवृत्ति यानी सोचने का तरीका भी उसी अनुसार हो जाता है। और ऐसे व्यक्ति के अगर व्यक्तित्व में परिवर्तन कर दिया जाए तो वो भी समाज में शामिल होने लगेंगे। बाध्यकारी संपर्क, बाध्यकारी संपर्क क्या है? तो बाध्यकारी संपर्क का अर्थ है किसी व्यक्ति या व्यक्ति समूह को ऐसे व्यक्ति या व्यक्ति समूह के साथ रहने के लिए मजबूर किया जाए जिसके साथ वह नहीं रहना चाहता है। मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो कि काफ़ी कम बोलता है और उसे अधिक बोलने वाले लोगों के साथ, जो अधिक बातें करते हैं उसके साथ अगर रख दिया जाए तो क्या होगा कि उस व्यक्ति का व्यक्तित्व कुछ दिनों के बाद बदल जाएगा। जो व्यक्ति कम बोलता है वह भी उस व्यक्ति, जितने सारे व्यक्तियों के साथ रह रहा है उनकी आदतों को, उनके तौर तरीकों को अपनाकर अपना जो व्यक्तित्व का विकास कर लेगा और उसकी मनोवृत्ति, सोचने समझने की शक्ति भी बढ़ जाएगी। देखिए, और एक इम्पोर्टेंट टॉपिक आ गया S W O T analysis technique in Hindi. S W O T analysis है क्या? तो S W O T analysis तकनीक एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें अपने आप से, खुद से संबंधित कुछ सवाल पूछना होता है और खुद ही उनके जवाब देने होते हैं, जिससे हम अपना सेल्फ एनालिसिस कर पाते हैं और खुद को अच्छे से जान पाते हैं। मान लीजिए हम अपने मन में ही कोई सवाल करते हैं और उसे सोचकर उसका जवाब देते हैं। हम लोग कोई चीज़ याद करते हैं, उस क्वेश्चन को खुद से पूछकर फिर वापस से ही अपना बोलकर मन में उसका जवाब देते हैं। तो ये सेल्फ असेसमेंट, अपने आप को जांचना, हम अपने आप को कैसे जांच सकते हैं, तो एस डब्ल्यू ओ टी इसी का एक तरीका है। एस डब्ल्यू ओ टी का पूरा नाम आप लोग याद कीजिएगा। एस का मीनिंग हुआ स्ट्रेंथ, एस का मीनिंग क्या हो गया स्ट्रेंथ, डब्ल्यू का मीनिंग हो गया वीकनेस, डब्ल्यू का मीनिंग हो गया वीकनेस, ओ का मीनिंग हो गया अपॉर्चुनिटी और टी का मीनिंग हो गया थ्रेट्स।
एस का स्ट्रेंथ, डब्ल्यू का वीकनेस, ओ का अपॉर्चुनिटीज़ और टी का थ्रेट्स। तो इसी को अब हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो स्ट्रेंथ, क्वालिटी, ताकत या खूबियाँ। तो हमारे अंदर क्या क्वालिटी है, क्या ताकत है, क्या खूबियाँ हैं, इसे जानना यानी किसी दूसरे से ज़्यादा हम ही खुद को अपना पहचान सकते हैं कि हमारी ताकत क्या है। मान लीजिए अभी आप सभी ग्रेजुएशन में जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, इन सब्जेक्ट में आप किसमें अच्छे हैं, कौन सी आपकी मजबूती है, किस सब्जेक्ट को आप अच्छे से समझते हैं और ज़्यादा आप लोग उसमें लिख सकते हैं। तो ये जानना सबसे पहला काम अपनी स्ट्रेंथ को जानना है। एस डब्ल्यू ओ टी में आप सबसे पहले अपने मजबूती को जानिए और ये आप खुद से जान सकते हैं, कोई दूसरा व्यक्ति ये जज नहीं कर सकता है। अब हम लोग डब्लू के बारे में जानेंगे। डब्लू का अर्थ हो गया वीकनेस, यानी कमजोरियाँ, अवगुण या कमियाँ। तो अब अपनी वीकनेस के बारे में अच्छे से जानें। वीकनेस में अपनी ऐसी वीकनेस को लिखें जो आपको अच्छी लगती है कि यह मेरी रियल वीकनेस है, जिनको दूर नहीं किया जा सकता। जैसे आप आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं या शारीरिक रूप से, या कुछ तो आपकी लिमिटेशन तय करती है कि आप इससे आगे नहीं कर पाएंगे। ऐसी वीकनेस को ना लिखें जिनको आप दूर कर सकते हैं, क्योंकि जो दूर की जा सकती है वह वीकनेस नहीं है, सिर्फ हमारी दृढ़ निश्चय कमी करने की कमी है। इसलिए अच्छे से सोच समझकर अपनी वीकनेस को लिखें या सवाल भी पूछें। देखिए तो डब्लू का अर्थ हो गया हमें, यानी हर व्यक्ति को अपनी पहले तो मजबूती जाननी है कि किस चीज़ में आप अच्छे हैं, किस सब्जेक्ट में अच्छे हैं, और दूसरी आप अपने वीकनेस को लिखें, ऐसी वीकनेस जो आप दूर नहीं कर सकते हैं, ठीक है, और ऐसा वीकनेस जो आप दूर कर लीजिएगा तो आपके मन की इच्छा के ऊपर है, ठीक है। देखिए अगला है O, opportunity. S W, S मतलब स्ट्रेंथ यानी कि मजबूती, अपना ताकत, डब्लू मतलब वीकनेस यानी कमजोरी, और तीसरा है ओ, अपॉर्चुनिटी, साधन या उपलब्ध अवसर। अपॉर्चुनिटी से मतलब है कि मेरे पास एक्सटर्नल क्या-क्या साधन है जो मुझे मेरे लक्ष्य तक पहुंचाने में हेल्प कर सकते हैं। जैसे मेरे आसपास का इन्वायरमेंट कैसा है, मेरे पास क्या-क्या रास्ते हैं आगे बढ़ने के लिए जिस पर मैं जा सकता हूँ, यह सवाल भी पूछ सकते हैं। मान लीजिए आप ऐसे वातावरण में रहते हैं जहाँ पढ़ने लिखने वालों की संख्या कम है, ज़्यादातर लोग वहाँ पढ़ाई लिखाई को महत्व नहीं देते हैं, और अगर आपको भी कभी काल बोलते होंगे कि पढ़ लिख के क्या होगा, तो ऐसे व्यक्ति जो हैं उन व्यक्तियों से अगर आप दूर रहेंगे तभी आपका ठीक है। यानी कि आपका अपॉर्चुनिटी, आपका मौका, अपना परिवेश को चुनिए और क्या-क्या चीज़ का उपयोग करके आप अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं, यही अपॉर्चुनिटी है और इसको पहचानना आपका काम है, कोई दूसरा इस अपॉर्चुनिटी को पहचान नहीं सकता है। आप खुद पहचानिए कि जिस वातावरण में रह रहे हैं वहाँ से क्या सीखें और क्या ना सीखें, ठीक है। चलिए अब आखिरी है टी से थ्रेट्स। टी से क्या है? थ्रेट्स, यानी कि बाधाएं, खतरे, मुसीबत या रोड़े।
इसमें लिखें कि मुझे जिस भी चीज़ में इंटरेस्ट है, जिससे रिलेटेड मेरा मेन गोल है, उस रास्ते में मेरे सामने आने वाली बड़ी बड़ी बाधाएं क्या क्या हैं जो मुझे आगे बढ़ने से रोक सकती हैं, जिनकी वजह से मुझे आगे बढ़ने में परेशानी हो सकती है। यह सवाल भी आप खुद से पूछें। देखिए, आप मान लीजिए आप लोग पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, कुछ स्टूडेंट इसके बाद कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे, कुछ स्टूडेंट हाई लेवल के एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे। मान लीजिए कुछ स्टूडेंट रेलवे की तैयारी करेंगे, कोई बैंक की तैयारी करेंगे, कुछ प्राइवेट सेक्टर में जाना पसंद करेंगे क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर अब है नहीं। कुछ स्टूडेंट मान लीजिए यूपीएससी, बीपीएससी यानी स्टेट पीसीएस की तैयारी करेंगे। और आपके अगल बगल का कोई मित्र, आपका दोस्त अगर आपको बोलता है कि आपसे ये नहीं हो पाएगा, तो आपको ये पहचानना पड़ेगा कि आखिर ये जो आप करने जा रहे हैं आगे लाइफ में, ग्रेजुएशन करने के बाद जो करना है आपको, तो उसके रास्ते में क्या-क्या मुसीबत आएगी। यानी लोग आपको बुरा भला कहेंगे, लोग आपका मजाक उड़ाएंगे, या फिर आपके पास फाइनेंशियली जो है यानी रुपए पैसे की कमी हो जाएगी पढ़ने के लिए। तो ये सभी आपको डिसाइड करना है, आपको अपना करियर डिसाइड करना है। तो यही है थ्रेट्स, यही है मुसीबत, यानी कि आगे जीवन में जो आपके लक्ष्य को हासिल करने में जो बाधा आएगी ना, तो उसे पहचानना। तो एस डब्ल्यू ओ टी का अर्थ पूरा डिटेल में हो गया। एस डब्ल्यू ओ टी क्या है? तो स्ट्रेंथ है, वीकनेस है, अपॉर्चुनिटीज़ है और थ्रेट्स है। ठीक है, तो एस का मतलब हो गया हमारी ताकत, डब्ल्यू का मतलब हमारी कमजोरियां, ओ का मतलब हमारे साधन, हमारे मौके, जो अपॉर्चुनिटी, जो अवसर हैं हमारे, और टी का मतलब हमारी जीवन के रास्तों में आने वाली मुसीबतें, हमारी बाधाएं। ठीक है, तो उम्मीद है आप सभी को आज का ये जो क्लास है वो पसंद आया होगा, और इसके बाद और भी कई सारे वीडियो आप लोगों के लिए चैनल पे अपलोड किए जाएंगे। एक ही वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसीलिए अब इसको यहीं पर इतने सारे टॉपिक को उम्मीद है कि आप सभी को समझ में आया होगा। समझ में आया होगा कि कृपया एक बार कमेंट कर दीजिएगा और आपको और भी वीडियो मिल जाएंगे। ठीक है, तो आप सभी अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, क्योंकि आगे आने वाले जो एग्ज़ाम है, एम I L Hindi हो, एम I L non Hindi हो, चाहे आपका अंडरस्टैंडिंग इंडिया वाला पेपर हो, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे और उसके भी डिस्कशन कराए जाएंगे। ठीक है, धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए।